मेरट में पुलिस ने हत्या का खुलासा करते हुए दो लोगों को ग्रफतार किया है जहां ममेरे दो भाईयों ने अपने से छोटे भाई की प्रेम प्रिसंग के चलते हत्या कर डाली और हत्या को आत्म हत्या का रूप दे दिया हाला कि पुलिस ने तफ्तीश के बाद दोनो आरोपी भाईयों को ग्रफतार कर हत्या का खुलासा किया है दरसल कुछ दिन पहले 15 साल के चातर शेहनवाज का शव फांसी के फंदे पर लटका मिला था तफ्तीश और पोस्ट मार्टम रिपोर्ट आने के बाद पुलिस ने हत्या करने वाले आरोपीओं को ग्रफतार कर लिया मृतक और ये दोनों अभ्यूक ये चारों आपस में रिजदार हैं बहुत ही नजदी की रिजदार हैं लगबख खून के रिष्टे की रिजदार है तो इसलिए बात थोड़ी सी बाहर आई कि लड़की की वज़े से ऐसा हुआ है फिर वहाँ पूस्ताच की गई और उसमें ये बात निकल के आई कि मृतक के पहले उस बच्ची से उस लड़की से संबन्ध है बाद में जो अभ्यूक्त हैं इन में से एक भाई से उसके संबन इन लोगों ने उसे माना किया कि अब इसका पीछा सोड़ दो वो नहीं माना और एक दिन पहले फेस्बुक मेसेंजर पे इन अभ्यूक्तों ने उसको धंकी भी दीती कल तक तुम्हें मार देंगे ये बात उसने कहीं बताई नहीं अपने घर में और वास्तों में लोगों फिलाल पुलिस मामले में कारिवाई करते हुए दोनों अपराधियों को जेल भेजने की तयारी कर रही है मेरट से आदिल रहमान की रिपोर्ट